आज हम बनाना बता रहे हैं आपको आलू मेथी पालक की सूखी सब्जी। तो यहाँ पर हमने इतनी मेथी ली है, इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है, पालक भी अच्छे से धुलकर साफ़ किया है और आलू जो है इनको हमने उबाल लिया है और छील लिया है। और स्वाद के मुताबिक हम यहाँ पर मिर्च लेंगे। तो मिर्चों को हम ज़्यादा कट नहीं करेंगे क्योंकि कट करके डालने से क्या रहता है, कभी-कभी सब्जी जो है बहुत तीखी हो जाती है। तो हम इस तरह से कट कर लिया है। अगर बहुत तीखी हो गई तो हम इनको खाते समय साइड में रख देंगे, नहीं हुई तो खा लेंगे। तो हमने इतनी आलू ली है, इनको हमने छील लिया है। और हरी सब्जी की मात्रा ये रखिएगा, जैसे आपको इतनी पालक है तो पालक के जस्ट आधी आपको मेथी रखनी है, तो सब्जी का फ्लेवर जो है ना बहुत अच्छा सा रेडी हो जाता है। और इसमें हम मसाले बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, केवल स्वाद के लिए हम नमक डालेंगे। तो नमक हम केवल स्वाद के हिसाब से डाल देंगे। और हम यहाँ पर थोड़ा सा सरसों का तेल लेंगे, केवल सब्जी को हल्का सा पकाने के लिए। तेल भी हम इसमें ज़्यादा नहीं लेंगे। तेल को हमने कढ़ाई पे रख दिया है गैस धीमी करके। जब तक हमारे तेल गर्म हो रहा है, हम अपनी जो सब्जियां हैं इनको हम छोटा-छोटा सा कट कर लेते हैं। सब्जी हमने इस तरह से महीन महीन कट कर ली है। तेल गर्म हो गया है तो यहाँ पर हम दो सूखे मिर्च हैं, ये हम इसमें डाल देंगे और हल्का सा इनको तल लेंगे। जब हमारी सब्जी पक जाती है, पकने के बाद जब हम खा रहे होते हैं सब्जी, तो ये जो मिर्च हैं, जो ज़्यादा मिर्च खाने के शौकीन हैं तो उनको ये बहुत ही अच्छे मिर्च लगते हैं। मिर्च एक साइड रख दिया है। अब हम आलू मिर्च डाल देंगे। गैस अभी हम धीमी रखेंगे, गैस तेज नहीं करेंगे। और साथ में ये हरी सब्जी भी है, ये भी हम डाल देंगे। हमने यहाँ थोड़ा तेल डाला है, अगर आप बिना तेल के बनाना चाहें तो बिना तेल के भी बना सकते हैं, लेकिन गैस पूरी धीमी रखिएगा जब आप ये सब्जी को पका रहे हों। और बर्तन मोटे तले का लीजिएगा, जिससे सब्जी जलने ना पाए और परफेक्ट सब्जी बनकर तैयार हो। सब्जी हमने डाल दिया है। डालने के बाद हम इसमें स्वाद के मुताबिक नमक डाल देंगे। नमक थोड़ा बैलेंस करके डालिएगा, क्योंकि ये पत्ते जो हैं ये अभी अपना पानी छोड़ देंगे तो ये थोड़े से रह जाते हैं। तो नमक का ध्यान थोड़ा रखिएगा तो अच्छे से ये सब्जी जो है पक जाती है। अब इसको थोड़ा सा हम मिक्स कर देते हैं। पूरी सब्जी आप धीमी आंच पे पकाएंगे, क्योंकि बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आलू हमारी पकी है, बस पत्ते थोड़े से पकाने हैं। और अब इसको ढककर हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे और बीच-बीच में चलाते रहेंगे, जिससे इक्वल सब्जी हमारी बढ़िया सी पककर तैयार हो। अभी ढक देते हैं।
सब्जी का पानी जो है वो पूरा सूख गया है। हमने पूरी सब्जी धीमी आंच में पकाई है। बहुत देर नहीं लगती है। जब आप कढ़ाई में सब्जी डाल देंगे पकने के लिए, उसके बाद ये पाँच से छः मिनट में बढ़िया से सब्जी रेडी हो जाती है। तो ये देखिए सब्जी जो है वो बन के रेडी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। गर्मा गर्म आलू, मेथी और पालक की सब्जी बनकर रेडी हो गई है। आप बताइए आपको आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी है। बनाने में बहुत आसान है और ये स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छी है। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो मिलते हैं एक और अच्छी हेल्दी टेस्टी और इजी रेसिपी के साथ।